आज हमारे साथ चन्द्रभान सिंह आक्या है, जिन्होंने चित्तौड़गढ़ से ऐसा चुनाव लड़ा कि भारतीय जनता पार्टी को सोचने पे मजबूर होना पड़ा। प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी अपने राजनीतिक भविष्य को देख रहे हैं कि चित्तौड़गढ़ जो उनकी पहचान है, चित्तौड़गढ़ के सांसद के तौर पे वो केंद्र की संसद में पहुंचे और उसके बाद rajasthan के प्रदेश अध्यक्ष बना के भेजे गए सैंतालीस साल की उम्र में। टक्कर चंद्रभान सिंह से हुई तो चंद्र प्रकाश जोशी वर्सेस चंद्रभान सिंह आक्या। पहले तो आपका स्वागत, कैसे देखते हैं इस चुनाव को आप?
चित्तौड़ का चुनाव चित्तौड़गढ़ की जनता ने लड़ा है, बहुत व्यवस्थित चुनाव लड़ा है। जब जनता सोच लेती है कि हम चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव वहाँ चंद्रभान सिंह आक्या ने लड़ा, वहाँ आम जनता ने लड़ा है, युवा हो, महिला हो, सभी प्रभुजन हो, उन लोगों ने चुनाव लड़ा है। क्योंकि दो नेशनल पार्टियां खड़ी थी, एक तरफ कांग्रेस थी, एक तरफ बीजेपी थी और प्रदेश के अध्यक्ष भी वहाँ से थे। तो वहाँ चुनाव जनता ने लड़ा है और बहुत व्यवस्थित चुनाव लड़ा और अच्छे वोटों से वहाँ की जनता जीतेगी। वहाँ चंद्रभान सिंह आक्या नहीं जीतेगी, चित्तौड़गढ़ की जन, आम जनता, विधानसभा की आम जनता वहाँ जीतेगी।
सर, आप कबड्डी के खिलाड़ी रहे हैं, श और मात जैसी चीज, रेडर रहे, कैचर, तमाम तरह की चीजें, तो इस चुनाव में किस तरह की चीजें आपको नहीं देखने को मिली, क्योंकि पार्टी से इतर आप पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं?
पहले मैंने कभी सोचा नहीं था कि मेरे को भी निर्दलीय चुनाव लड़ना पड़ेगा, पर स्थिति ऐसी बन गई कि मेरे को निर्दलीय चुनाव लड़ना पड़ा, क्योंकि पार्टी ने टिकट नहीं दिया, किस परिस्थिति में दिया, क्यों नहीं दिया, वो सब आप लोगों को भी जानकारी, आम जनता को भी जानकारी, प्रदेश के सब आलाकमान को जानकारी, टिकट क्यों नहीं मिला।
जी।
और किसी ने मेरे को ये पूछा कि भाई टिकट नहीं मिलना, आप चुनाव लड़ोगे या नहीं लड़ोगे, तो मैंने कहा एक बार आम जनता को पूछ के आम जनता यहाँ की चुनाव लड़ेगी। प्रदेश के पदाधिकारियों को फोन आया, भाई आप चुनाव लड़ना, चंद्रभान जी चुनाव आप मत लड़ो, पार्टी के समर्थन में खड़े रहो। मैंने कहा कि चुनाव मैं नहीं लड़ रहा हूँ, यहाँ की जनता लड़ रही है। और मेरे को एक जवाब आप देते हैं कि मेरा टिकट कटा ही क्यों, पर किसी पार्टी पदाधिकारी किसी के सामने ये बात नहीं कि चुनाव का टिकट कटाई क्यों, क्योंकि अगर आपको नरपत सिंह जी राजवी को चुनाव लड़ाना ही था तो फिर आपने विद्याधर नगर से टिकट क्यों काटा?
जी। जी।
और विद्याधर नगर के अलावा भी आपकी बहुत सी सीटें थी, वहाँ नरपत सिंह राजवी बड़े नेता हैं और भैरू सिंह जी शेखावत के दामाद हैं और हमारे भी भैरू सिंह जी शेखावत हमारे आदर्श रहे हैं, तो उनको कहीं से भी आप चुनाव लड़ा सकते थे कि उनको एक ही तीर से दो निशान करने थे। उस तीर से नरपत सिंह राजवी को भी निपटाना था और चंद्रभान सिंह आक्या को भी निपटाना था, पर चंद्रभान सिंह आक्या के वो जनता साथ थी और जनता ने वहाँ से चुनाव लड़ लिया और जनता वहाँ की जनता वहाँ की चुनाव जीतेगी। वहाँ के भले कोई पदाधिकारी रहे हों, वो मोदी जी के हवा में चुनाव जीते हैं, धरातल पे उनका ऐसा कुछ नहीं है। धरातल पे आप देखना चुनाव रिजल्ट क्या आता है, उनके खुद का रिजल्ट क्या आता है वो आप खुद देखेंगे।